नवस्कार मैं समर के मुघर जी और आपका स्वागत है डीजी फिल्मिंग के इस परिवार में आप मैंसे बहुत सारे राइटर्स ऐसे हैं जो हमारे पीछली वीडियो में ये कमेंट किया है कि मैं अपने कहानी को कैसे लोगों तक पहुंचाओं या डिरेक्टर के पास या प्रडक्शन हाउस में या आप तक कैसे पहुंचाओं सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगा कि आपकी कहानी पहुंचाने से पहले कहीं तक आपको सुनाने से पहले आपके कहानी या आपके स्क्रिप्ट में क्या होनी चाहिए क्योंकि आपने लिखा है आपको वो कहानी, आपको वो script, आपको screenplay, dialogue, सब कुछ अच्छे लगेंगे आपको लगेगा कि मैंने तो एक नया कुछ सोचा है और ये अगर film आ जाएगी तो कमाल हो जाएगा और हम आप मिलकर बहुत पैसे कमाएंगे, ऐसे बहुत सारे phone calls मेरे पास आते हैं, बहुत सारे email आते हैं लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि क्या करें, आपके पास एक बहुत अच्छे script है, बहुत अच्छा concept है और आपने script लिखा है या लिखने वाले हैं, दोनों ही condition में हम बताएंगे अगर आपने script complete नहीं लिखी है, तो पहले तो लिखी है केवल story सुना के या concept सुना के आपको काम नहीं मिलने वाला है होता क्या है, जो script और story के बीच में जो journey होता है, वो बहुत बड़ा journey होता है कहानी बहुत अच्छी है, लेकिन script अच्छी नहीं है क्योंकि और आपको लिखने का तरीका नहीं मालूम है, हो सकता है आप filmatic तरीके से आपने उस script को लिखा ही नहीं है जबकि कहानी अच्छी है, और कई बर क्या होता है, कि कहानी उतनी अच्छी नहीं है लेकिन आपने scripting इतनी अच्छी की, screenplay इतना कसा हुआ किया dialogues इतने अच्छे किये, कि वो film चल जाती है आजकल क्या होते हैं, बहुत सारे actor ऐसे हैं, कि आपके जो कहानी का one line नहीं सुनते हैं यह नहीं कहेंगे कि अच्छे कहानी बताओ, स्टोरी बताओ, स्टोरी अगर अच्छे लेगे तो हम आगे बात करेंगे वो सीधे अगर आपसे प्रभावित हैं, आपके बातों से प्रभावित हैं, तो definitely आपसे सीधे script पर बात करेंगे कि मैं पहले script सुनना चाहूंगा, क्योंकि script में जो presentation होता है, एक-एक scene का presentation होता है वहाँ पर वो actor अपने आपको देखता है कि मैं इसमें कैसा लगूँगा, director देखता है कि हम जब direct करेंगे तो वो कैसा screen पर आएगा और एक producer ये देखता है कि जब वो film लगी यानि रिलीज होगी तो उसमें पैसे कैसे आएंगे, यानि दरशक उसे किस नजरी से देखेंगे तो तीनों का एक होना बहुत ज़रूरी है, यानि आपके film के साथ एक बड़ा actor, जो भी actor हो, ओ actor मत्मुएन होना चाहिए कि उसको लगे कि हाँ ये film मेरे लायक है, लिखी गई है, director है, उसको लगे कि हाँ इसमें कुछ direction करने का मौका मिलेगा और ये film अच्छी बन सकती है तो भी producer बहुत बड़ा बन जाता है, तो दोनों ही condition में कामियाभी का जो पैमाना होता है, इससे नापते हैं वो producer कि हम इस film से क्या हम earn कर पाएंगे तो सबसे पहली बात कि आप film जो सोचे हैं, उसको script में तबदिल करिए और वो भी professional cinematic तरीके से क्योंकि अगर cinematic तरीके से वो film नहीं लिखी गई होगी, तो निश्चित जान लिजिए कि आगे जाते ही वो छट जाएगा, यानि उसको लिया नहीं जागा, accept नहीं किया जाएगा पहले की 10 साल, 20 साल पहले की बात अलग थी, जिससे में 80's या 90's के film में लिखी जाती थी, वो पूरे नाटक की तरह लिखा जाता था, जैसे ड्रामा लिखा जाता था, उस तरह से लिखा जाता था लेकिन अब एकदम change हो गया है, सारी चीजे change है, अब लोगों को उसके अंदर short division का भी कुछ put होना चाहिए, तकि लोगों को लगे कि ये जब हम shoot करेंगे तो कैसा दिखेगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे-ऐसे shots आ गया है, जो आप चाहेंगे, आपके मन में आ रहा हो, कि हम कि film का ये portion इस धंग से film आया जाए, तो वो आप कैसे लिखेंगे, आपको लिखना आना चाहिए, नॉर्मली जो action portion है, जो action का मतलब है, मारपीट वाला action नहीं कह रहे हैं, जो script में जो लोग कर रहा है, जो भी उसमें character, जो काम कर रहा है, तो उसको action बोलते हैं, तो action का portion ज हम approach कैसे करें, देखे, approach करते ही, सबसे पहले जो नए writers हैं, उनको सामना करना पड़ता है, दो चीजों का, पहला तो उनको पता ही नहीं है कि किस number पर phone करें, किस email पर email करें, या किस से जाके मिले, और मिलने जाएं तो वो मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, बिल्कुल सही बात है तो इसी को थोड़ा struggle बोलते हैं, struggle जो आपको खुशी देने वाला struggle होना चाहिए, वो पसीना बहाने वाला struggle नहीं, कि आप 10 लोगों को, 15 लोगों को daily phone करिए, phone number आपको मिलते हैं, directory से, बहुत सारे directory मुंबई में हैं, आप net पर जाएंगे, हम किसी का नाम नहीं लेना चाह पर आप जाकर के script छोड़ सकते हैं, दूसरा है, अगर आपके पास कोई actor है, तो producer, director आपको खुद भी खुद मिल जाएंगे, अगर आपका script इतना अच्छा है, आपको किसी producer के पास जाने की जरूद नहीं, किसी director के पास जाने की जरूद नहीं, अगर कोई अच्छा actor, जो sellable actor हो, जिसकी film में चलती हो, यानि जिसको sign करने के लिए producer या director उतावले रहते हो, ऐसे कोई भी actor अगर आपके script को select करता है, कि ठीक है, इस पर मैं film करना चाहूँगा, पैसी की बात अलग, पैसा बहुत आजाएगा, signing करने के लिए या उनको जो fees है, देने के लिए बहुत सारे financer, producer, लोग मिल जाएंगे, में जरूरी है कि वो actor उस script से convinced है कि नहीं, तो अगर वो convinced है, तो जान लिजिए आपका 80% काम हो गया, 20% काम बचा है कि कोई producer या कोई financer उस पर finance करे या पैसा लगा, तो वो बहुत बड़ी बात नहीं होती है, तो सबसे पहले आपको देख नए writer के साथ जिल्दी नहीं काम करना चाहता है, सोचता है कि पता नहीं वो कैसा लिखेगा, लेकिन ये सोच कि आप चुप अगर बैठ गये, तो काम नहीं होगा, आपको मालूम है, देली बेली जो film थी, वो कई साल से लिखी गई, और अमीर खान जी को जब दिया गया, त बहुत दिनों तक उनके सामने पहुंचा ही नहीं, बाद में किसी जगा जा रहे थे वो, उस समय उनकी पतनी का नजर उस script पर पड़ा, वो देखकर काफी हंस रही थी, तो अमीर खान जी ने कहा कि भी, क्या हंस पढ़ रही हो, क्या आप देखके हंस रही हो, तो उन्होंने पढ़ा और डेली वेली फिल्म फिर उन्होंने उसको प्रोडूस किया, और फिल्म के बाद से राइटर आसमान चुने लगे, यानि बहुत कामियाब हो गए, तो उसी तरह से आपकी कोई एक छोटी से script भी, आपको कहां से कहां तर पहुँचा सकता है, लगभग हर राइट को एक चीज का सामना करना पड़ता है, यानि उनको बोला जाता है कि आप वन लाइनर सुनाईए, या एक लाइन में स्टोरी बताईए, या संच्छेप में एक पेज में स्टोरी भेजिए, तो अगर अच्छा लगया तो आगे मैं उसको देखूंगा, तो अक्सर क्या होता है कि normally वन पेज का स्टोरी या वन लाइनर लोगों को समझ में नहीं आता है, आप रामायन हो या महाभारत हो, आप उसको वन लाइन में बोलेंगे, तो बोल तो देंगे, लेकिन क्या आपको वो मजायागा स्टोरी में, जो आप सोच के लिखें, या कोई राइटर लिखता है, तो क्या एक लाइन में संभव है, तो आखिर क्या करें, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा जरूरी ये है, कि आप अपने फिल्म को कभी भी नरेट करने जाएं, या उसके बारे में बोलने जाएं, तो आप एक पैराग्राफ ऐसा सोच के रखें, कि ये अगर मैं बोल द आते हैं, कि एक लाइन में पूरी कहानी बता दो, लेगिन आपको करना क्या है, कि एक लाइन में पूरी कहानी नहीं बतानी है, आपको एक लाइन से उस जगह पर पहुंचाना है, ताकि उसके बाद उनके मन में आए, कि अब निक्स्ट क्या है, तो अगर उनके मन में निक् स्क्रिप्ट को सुनेंगे फिर से हम दूसरी बात बोल रहे हैं कि स्क्रिप्ट या जो कहानी है और स्क्रिण प्ले डायलोग इन दोनों की बीच में जर्नी है क्योंकि जब आप उसको प्रेजेंट करते हैं सिनेमेटिक वे में है तो एकदम अलग धंग से आता है वो चीज तो वो आपको आना चाहिए कि उसका टेकनिकल हर टर्म्स आना चाहिए ताकि वहां जा करके आप परिशान ना हो अच्छा एक चीज और मैं बता दूँ जो परिशानी होती है मिली जो हिंदी भाषी छेत्र के लोग हैं जिनकी English कुछ कमजोर है वो जब किसी स्टूडियो में जाते हैं या किसी बड़े डिरेक्टर या बड़े समू में आपको किसी ने अप्रोच किया या आपकी कहानी में दम है लोगों ने आपको बुलाया तो वहां पर बाकी लोग क्या है कि आपस में English में आपके कहानी के बारे में discuss कर रहे हैं और आप से भी बात कर रहे हैं तो उस समय आप बहुत नर्वस हो जाते हैं एक तो आप उतने उस धंग से आप समझ सब कुछ पा रहे हैं कि वो क्या बुलना चाह रहे हैं लेकिन आप उस धंग से उसको present नहीं कर पा रहे हैं तो आप कभी भी so called जो intellectual दिखने में लगते हैं बहुत बड़ी-बड़ी बाते करते हैं तो आप जब कुछ देर तक उनकी बाते सुन लेगे न तो आपको लेगे नहीं नहीं हमसे ये अलग नहीं है बस इनके भाशा का जो कला है वो थोड़ा सा अलग है बाकी हमारी जैसे हैं आप ही जैसे सोचेंगे हो सकता है आप उससे बिटर हो तो कभी भी इन चीजों से मद घपड़ा येगा कि आपका tone हो सकता है South India से आए हो बिहार से आए हो या Bengal से या कहीं से तो हिंदी का भी थोड़ा थोड़ा अलग होता है सबका लेकिन आपके अंदर की जो जिस्ट है जो आप बताना चाहते हैं स्टोरी के माध्यम से वो अगर powerful है देखिए आसू का रंग नहीं होता है चाहे आप किसी भी भाशा में बोले तो आसू आसू होता है खून का रंग लाल ही होता है तो उसी तरह से स्क्रिप्ट में अगर दम है तो आपका स्क्रिप्ट हासा सकती है आपके स्क्रिप्ट रूला सकती है तो आप अपने स्क्रिप्ट पर भरुसा रखे थोड़ा सा टाइम लगता है कभी भी आप किसी को फोन करके बार-बार एप्रोच इससे पहले भी हमने वीडियो में बोला है न करें आप उनको भेजिये कई बार क्या होता इस स्क्रिप्ट आपने दे दिया एक साल बाद उस स्क्रिप्ट पर नजर पड़ी आपका एक तो स्क्रिप्ट रेजिस्टर्ड होना चाहिए और नीचे आपका फोन नमबर आपका एड्र्स और बराबर ऐसा फोन दीजिए जो फोन आप चेंज ना करें क्योंकि जो फोन चेंज करते हैं उनको बहुत बार घाटा उठाना पड़ता है नुकसान उठाना पड़ता है और कोई ऐसा संदेश लिखिए ताकि वो मजबूर हो जाए आपसे बात करने के लिए और वो क्या हो सकता है कैसे आप करेंगे अगर उनको लग गया कि आपसे बात करके उनको फायदा होने वाला है चाहे एक्टर को हो, चाहे डिरेक्टर को हो चेक प्रोडूसर को, तो definitely वो आपको बुलाएंगे, और आपकी बात करने का शैली ऐसा होना चाहिए, ताकि वो convince हो कि नहीं, इनके अंदर तो कुछ दम है, आज ये मैं मिलता हूँ, तो उसके लिए हो सकता है कुछ time लगे, लेकिन संभव है, ये असंभव बिलकुल नहीं है आप अगर अभी से प्रयास करना शुरू कर देंगे, और एक चीज है, कि script आपकी proper होनी चाहिए, proper way में लिखा होना चाहिए, cinematic way में लिखा होना चाहिए, ये script complete जब हो जाए, तो आप approach करना शुरू कर दिजे, निस्ची तोर पर कामियाभी मिलेगी, और कोई भी इस तरह क चीजें, script से related कोई और जानकरी चाहिए होगा, तो नीचे comment box में निस्चीत तोर पर लिखे, और अगर वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो like करिए, इससे उत्सा बढ़ता है, नमस्कार